आग्रा के सरवाधिक लोग प्रिया चैनल सीन्यूस के आप को आज ही गुगल प्ले स्टोर से डाउंडोड करें सीन्यूस चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें एसन मेडिकल कॉलिज के गाइनी विभाग में नई आधुनिक सुविदाओं से युक्त, आपरेशन थियर्टर का शिभारम होने से आग्रा के महिलाओं को सुविदा मिलेगी जो मरीज पैसे के अभाव में अपना इलाज नहीं करा पाते थे वहेसन मेडकल कॉलिश की गायनी विभाग में इलाज करा सकेंगे मॉडिलर ओटी जो है दो मॉडिलर ओटी हमारे भावन में बनी हैं ये मॉडिलर ओटी ऐसी होती हैं जिनमें बिलकुल कहीं पर भी यसे डास्ट फ्री ज़र्म फ्री अनूर्मेंट होता है और इसमें ऐसी लाइट्स होती है जो उटमाटिकली जल जाती है कम ज्यादा होती है, और आज इसका ओगाटन हमारे मंतरी जी मिस्टर सुरेश खणना जी ने किया गाइनी डिपार्टमेंट की उसके लिए ये कॉलेज में जो आठ मॉडिलर रोटी बने उसमें से दो गाइनी विभाग में बनाए गए ये मरीजों को उचित्तम सेवा देने के लिए बना है जिससे की ऑपरेशन के दोरान उन्हें कोई संक्रमन का खत्रा ना हो एसन मेडिकल कॉलेज की गाइनी विभाग में ऑपरेशन थेटर शुरू होने से महिला को काफी आराम मिलेगा आगरा के एसन मेडिकल कॉलेज में मंगलवार को आडिटोरियम, हॉस्टल, मॉडिलर उपरेशन थेटर और नर्सिंग कॉलेज का उधगाटन करने के बाद चिकित्सा शिक्षा मंतरी ने कहा कि 2017 से अब तक 19 मेडिकल कॉलेज खोले गए हैं, जिन मेंसे 14 का उधगाटन हो गया है, 2-3 साल में एसन मेडिकल कॉलेज इंटिग्रेटिड योजना पूरी हो जाएगी हम लोगों के मानिने चिकित्सा शिक्षा मंतरी जी ने 2 मॉडिलर ओटी, पूरे कॉलेज में 8 मॉडिलर ओटी हैं, और उनमें से 2 जो हैं, उनका गाइनी में उन्होंने उधगाटन करा है, और अभी ये कोविट ब्लॉक में क्योंकि शुरू हुई थी, तो कोविट ब्लॉक हमें जैसे ही हस्तांत्रिट होगा, उसके बाद ये सेवा हम मरीजों को दे पाएंगे, और इसमें जो है, जितने भी ऑपरेशन होंगे, वो उचितम कॉलिटी और टेकनोलोजी से करे जाएंगे, हमारे विभाग में 2 मॉडूलर ओटी का इन्योगरेशन हुआ है, ये जिले में महिलाओं में होने वाले कहीं ऐसे बड़े ऑपरेशन हैं जिनके लिए आधुनिक मशीनों की जरुरत परती है, जिसके लिए एसन मेडिकल कॉलिज की गाएनी विभाग में ऑपरेशन थियाटर में ऑपरेशन जल्द ही शुरू कर दिये जाएंगे, सी न्यूस के लिए लक्षमीरा सिंग की रिपॉर्ट